Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मुफ्त में मिल सके। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम MEFKIND Forte tablet का फुल रिव्यू देंगे। अगर इस MEFKIND Forte tablet के बारे में टोटल जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं बिना टाइम गवाए। जैसे कि सामने आपको ये छोटा सा कागज़ का कार्टन दिख रहा है जिसमें MEFKIND Forte tablet है। और कंपनी की बात करें तो देखिए ये Life Star Pharma private limited company का है और लाइफ स्टार कंपनी काफ़ी स्टैंडर्ड कंपनी है और इसके ड्रग पे डॉक्टर लोग बहुत ही ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं और इसके ड्रग हमें इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पे आसानी से अवेलेबल मिल जाता है। कंपोजिशन पे नज़र डालते हैं, देखिए इसमें ईच अनकोटेड टैबलेट कंटेंट्स दिया हुआ है। Mefenamic Acid 500 mg डाला गया है और पैरासीटामोल 325 mg डाला गया है। इस पे एक कंपनी द्वारा वार्निंग भी दी गई है, गौर कर लेते हैं। देखिए ये शेड्यूल एच ड्रग है, इसके इस्तेमाल करने के लिए आपको डॉक्टर की पर्ची ज़रूरी है और ये टेन टेबलेट के एक स्ट्रिप में आता है। और चलिए अब इसके उपयोग के बारे में विस्तार से जानते हैं, यानी कि MEFKIND Forte tablet का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा कहाँ किया जाता है। तो देखिए MEFKIND Forte इन बीमारियों के इलाज में काम आती है, जैसे कि बुखार में इसका यूज़ किया जाता है, जोड़ों में दर्द होने पर इसका यूज़ किया जाता है, फिर मांसपेशियों में दर्द होने पर भी इसका यूज़ किया जाता है। फिर देखिए ऑस्टियोआर्थराइटिस में भी इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। फिर देखिए रूमेटाइड अर्थ रुमेटाइड अर्थराइटिस में भी इसका रिस्पॉन्स एक्सलेंट है। फिर देखिए गर्दन में अगर दर्द हो रहा है तब भी इसका MEFKIND Forte tablet का यूज़ किया जाता है। फिर टांगों में दर्द अगर हो रहा है तो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है। फिर देखिए बदन में अगर दर्द हो रहा है तब भी इसका यूज़ किया जाता है। फिर पेट दर्द में भी ये अच्छा काम करता है। फिर गठिया संबंधित विकार में भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। फिर देखिए सर दर्द हो या दांत दर्द हो या डेंगू अगर आपको हो गया है तो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है। मलेरिया में भी यूज़ किया जाता है। फिर चिकनगुनिया अगर हो जा रहा है तो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है MEFKIND Forte tablet का। फिर देखिए आपके अगर आपके विष वृषण में सूजन हो जाए, यानी कि चोट वगैरह लगने से सूजन हो जा रहा है, तो उन कंडीशन में सूजन सूजन और दर्द दोनों को दूर करने के लिए MEFKIND Forte टैबलेट का रिस्पॉन्स एक्सलेंट है। फिर देखिए पैरों में अगर दर्द है तब भी इसका यूज़ है, साटिका में यूज़ है, कमर दर्द में इसका यूज़ है। फिर देखिए स्लिप डिस्क में अगर कोई प्रॉब्लम हो जा रही है तो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ है। अगर मोच वगैरह किसी कारणवश हो जा रहा है आपके पैरों में या हाथों में तो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ है। फिर देखिए एड़ी एड़ी में दर्द है तब भी, फिर कलाई में दर्द है तब भी इसका यूज़ है। माइग्रेन में भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। फिर वायरल फीवर अगर हो जा रहे हैं तो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ है। फिर देखिए प्रेगनेंसी में कमर दर्द हो रहा है तब भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। फिर प्रेगनेंसी में ब्रेस्ट में दर्द हो रहा है तब भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। फिर गर्भावस्था में अगर ऐठन हो रही है तो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है। फिर देखिए गर्भावस्था में पेड़ों में दर्द हो या प्रेगनेंसी में सर में दर्द हो तब भी इसका यूज़ किया जाता है। या जिन महिलाओं को जैसे कि पीरियड वगैरह आते हैं, बहुत से महिलाओं को पीरियड आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है, तो उन पीरियड के दर्द को भी दूर करने के लिए इस MEFKIND Forte का बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है। तो ये था MEFKIND Forte के यूज़ के बारे में। अब हम जानेंगे कि ये मैफकाइंड मैफ MEFKIND Forte कैसे हमारे बॉडी पे वर्क करता है। देखिए मैंने बताया कि ये मुख्यतः दो साल्टों से मिलकर बना हुआ है, Mefenamic Acid और Paracetamol. तो पहले जानते हैं Mefenamic Acid किस तरह से हमारे बॉडी पे वर्क करता है। देखिए Mefenamic Acid एक non steroidal anti inflammatory drug है। यह कुछ रसायनों को रिहाई को अवरुद्ध करके काम करता है जो बुखार, दर्द और सूजन का कारण होते हैं। अब हम जानेंगे कि Paracetamol हमारे बॉडी पे किस तरह वर्क करता है। देखिए Paracetamol जो है non steroidal anti inflammatory drug है, ड्रग नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। Paracetamol एक एनाल्जेसिक है जो कि दर्द में यूज़ किया जाता है और एंटीपायरेटिक, Paracetamol एक एंटीपायरेटिक भी है जो कि बुखार में भी यूज़ किया जाता है। देखिए Paracetamol मस्तिष्क के कुछ रासायनिक संदेशवाहकों के कार्य को अवरुद्ध करता है जो दर्द और बुखार के कारण होते हैं। तो ये हमने जाना कि MEFKIND फोर्ट MEFKIND Forte tablet जो हमारे बॉडी पे किस तरह वर्क करते हैं। अब हम जानेंगे इसके डोज के बारे में MEFKIND Forte. देखिए ये एडल्ट के लिए आता है टेबलेट और इसका जो यूज़ है, एक एक गोली सुबह शाम लेना रहता है खाना खाने के बाद।
अब हम जानेंगे MEFKIND Forte के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। देखिए, रिसर्च के आधार पर MEFKIND Forte के निम्न साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। पहला जो साइड इफ़ेक्ट है कब्ज का होना, दूसरा जो साइड इफ़ेक्ट है एडिमा, तीसरा जो साइड इफ़ेक्ट है लीवर इंजाइमों में वृद्धि का हो जाना, चौथा जो साइड इफ़ेक्ट है तेज़ धड़कन, पांचवा जो साइड इफ़ेक्ट है पेट दर्द, और छठवां जो साइड इफ़ेक्ट है अपच, सातवां जो साइड इफ़ेक्ट है मतली या उल्टी होना, आठवां जो साइड इफ़ेक्ट है गैस बनना, और नौवां जो साइड इफ़ेक्ट है दस्त होना, या फिर दसवां जो साइड इफ़ेक्ट है लाल चकत्ते, ग्यारहवां जो साइड इफ़ेक्ट है धुंधली दृष्टि। या जिन लोगों को मेफेनेमिक और पैरासीटामॉल इंग्रेडिएंट्स से अगर एलर्जी है तो वो लोग इस टेबलेट का यूज़ ना करें। और इस टेबलेट का कभी भी यूज़ करना चाहते हैं तो अपने अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही यूज़ करें। तो ये था इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। और आ, ये था MEFKIND Forte टैबलेट के बारे में सब कुछ। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आप हमें इंस्टाग्राम से, इंस्टाग्राम आईडी से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के अबाउट में जाएं, वहाँ पे फॉलो इंस्टाग्राम में लिखा होगा, वहाँ पे क्लिक करें और हमें इंस्टाग्राम से जुड़ जाएं। और कोई भी पर्सनल चैट करना चाहते हैं तो हमें मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे कभी भी। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।